यूपी के रामपूर में नवाबों के समय से कबूत्रों की उडान का टूर्नामेंट लगातार होता चला रहा है यह टूर्नामेंट सेंकडो लोगों की मौझूदकी में रामपूर के जफर मेरेज हाल में होता है जिसमें विजेता को कईधर हैं के उपहार दे कर सनमानित किया जाता है कबूत्रों की यह उडान सुबा 6 बजे से उडाई जाती है जिसमें कौलिफाइट कबूत्र वही होता है जो सबसे अधिक समय में उडान पूरी का नीचे उतरता है कबूत्रों की उडान का यह टूर्नमेंट उस्ताद सरदार दल्बेर सिंग फ्लाइंग कलाप की और से करवाया जाता है जिसमें रामपुर जिले के इलावा अने शेहरों के लोग भी मौजूद होते हैं इस उडान के विजेता बेकार खान रही हैं जिन्हें फर्स्ट प्राइज मिला है जिसमें बेकार खान को 30,000 रुपे नगद उफार वा मोटर बाइट मिली है और वहीं सेकंड प्राइज फुरकान खान को मिला है इन दोनों को नगरपालिका के शेयर्मेन पती अजहार खान वा उस्ताद परवेश खान ने ट्राफी वा नगद पुर्सकार देकर सन्मानित भी किया अजार टीवी नियूज के लिए रामपुर यूपी से रेखारानी की रिपोर्ट पुरकान खाने जीता और सैकीली नाम पुरकान खाने जीता और बहुत अच्छा टोर्नमेंट टोड़ा और यहां रामपुर में यह परमपराचरी आ रही है हमारी यह तोर्नमेंट बरकरारी से होते हैं कि यह नावाबो का शहर है यहां कभूतर उरते चले आ रहे हैं और इंशाल्ला यहां मई के टूनमेंट भी करा रहे हैं और आगे यह दिये का और करांगे और यह हमारे यमन खान है सब्सक्राइब इसने चे गृटायै कभूतर लगता है और कभूतर शाहं तक रामप ऑज़ते रही है और इसे हुड़ी सब्सक्राइब करा है और 25 साल सूपर इंडिया कराई एक रिकॉर्ड में होता है क्योंकि लोकल टोनमेंट दो चार पांट साल चल करते हैं खतम हो जाते हैं सब्सक्राइब करा रहा है विजेता फुरुकान खा और विखार खाने जीते हैं कितने 30,000 रुपे कैश प्राइज रखा फरस्ट में और सेकृट में जो है वह 20,000 रुपे रखा है और श्पेशल आखरी का मुतर पाच सब्सक्राइब का उसके साथ चोड़ी ट्राफिया भी हमें और हम चाहते ही हैं कि आगे इंशाला इसे जादा कैश भी रखें और हमने एक टोनमेंट जो है जिसमें चैंपियन ट्राफियूस में हमने वाइक भी दिये जो 65,000 गीत इमत की है और इससे पहले हमने टोनमेंट करा है उसमें एल्ट्रोकार भी हम दे चुके हैं